नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, जिन किसानों ने नए गन्ना बॉन्ड बनवाए थे, उनके अब अपलोड करना चालू कर दिए हैं। यानी उनमें कितनी पर्ची लगी है, कितना आपका कल्चर एरिया है, कितना कैन एरिया है और किस पक्ष में कितनी पर्चियाँ लगी हैं, यह सब कुछ दिखाना शुरू कर दिया है। कुछ किसानों ने मैसेज के ज़रिए पूछा भी है कि हमारे नए गन्ना बॉन्ड की पर्चियाँ छठे पक्ष के नौवें कॉलम से लगा दी गई हैं, लेकिन वे अभी आना शुरू नहीं हुई हैं, तो हमें क्या करना होगा। किसान भाइयों, यहाँ आप यह समझ लें कि जैसे ही आपके नए बॉन्ड में ये सभी डेटा दर्शा दिए जाते हैं, वैसे ही उन्हें आप बारीकी से तुरंत चेक कर लें कि जो डेटा हमने गन्ना सुपरवाइज़र को उपलब्ध कराए थे वे सही हैं या नहीं। यानी कल्चर एरिया और ख़ासकर पूरे कल्चर एरिया में कैन एरिया भी होना चाहिए, तभी आपकी पर्चियाँ ज़्यादा लगेंगी। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। जितना आपका कल्चर एरिया है उतना ही कैन एरिया भी चढ़ा होना चाहिए। साथ ही अपना अकाउंट नंबर भी चेक कर लें, आप मोबाइल नंबर भी चेक कर लें कि वह किसी दूसरे किसान का तो नहीं चढ़ा है। ये सभी आप नेट पर तुरंत ही चेक कर लें। रही बात पर्ची आने की, तो ये गन्ना समिति को जब आपका चीनी मिल कहेगा वे तुरंत ही उन्हें चालू कर देंगे। इस वर्ष पहले सीजन के मुकाबले गन्ना 20 परसेंट के लगभग कम है, तो इनका नए बॉन्ड का अब की बार पहले चलना निश्चित सा ही है। इसमें आपको घबराने की या कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये ध्यान ज़रूर रखें कि यदि किसी किसान जिसका नया बॉन्ड बना है और उसकी पर्ची आनी शुरू हो गई है और आपकी नहीं आ रही है, तो आप तुरंत ही इस पर ध्यान दें। यदि आपको अपने नए गन्ना बॉन्ड में कुछ भी कमी नज़र आती है तो इसका समाधान अपने गन्ना सुपरवाइज़र से मिलकर कर लें। हो सकता है अभी कुछ चीनी मिलों के ये नए गन्ना बॉन्ड कैलेंडर अभी अपलोड न किए हों, तो उन्हें घबराने की आवश्यकता नहीं है, उनके भी ये जल्दी ही अपलोड कर दिए जाएंगे। पहले यह अपलोड इसलिए किए जाते हैं ताकि किसान उनमें सभी डेटा चेक कर लें और जो उन्हें कुछ कमियां नज़र आ रही हैं उसे ठीक करा लें। एक हफ्ते के बाद ये गन्ना बॉन्ड चालू कर दिए जाते हैं और उनकी पर्चियां भी आनी शुरू हो जाती हैं। यदि ग्राम पंचायत चुनाव व कृषि कानून के संबंध में आप ताज़ा अपडेट चाहते हैं तो ए फोर न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद।